भी कौन सा एंटीना लेना चाहिए, कौन सा राउटर लेना चाहिए, इसके लिए बहुत सारे सवाल आते हैं हमारे पास। लोग बहुत सारे फ़ोन करते हैं भी भाई साहब मुझे बता दीजिए मेरे घर में रेंज नहीं आती है, नेटवर्क नहीं आता, नहीं रेंज कैसे बढ़ाएंगे, कैसे नेटवर्क कवरेज ज़्यादा लेंगे, क्या कितना इंटरनेट स्पीड आएगी, कौन सा राउटर लेना चाहिए, कहाँ से कैसे सेटिंग करनी है, कैसे एंटीना लगाना है। तो ये बहुत सारे सवाल आते हैं हमारे को, तो उसके लिए मैंने सोचा है एक कंप्लीट वीडियो बना देते हैं। दोस्तों जैसा कि ये आप देख रहे हैं हम आउटडोर में आए हैं, बट रात बहुत हो चुकी है, बट हम फिर भी शूटिंग कर रहे हैं, तो आपके लिए बहुत ज़रूरी ये वीडियो है। फ्रेंड्स नमस्कार दोस्तों, मैं जगतार सिंह Namdhari Infotech चैनल से आपका दोस्त। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे, तो सबसे पहला जो सवाल लोग हमारे से करते हैं वो करते हैं भी जैसे भाई साहब भी मेरे घर में रेंज नहीं आती तो मुझे क्या करना चाहिए। तो सबसे पहला जो सवाल है उसका जवाब ये है भी देखिए सबसे पहले बात तो है अगर आपके घर में रेंज नहीं आती तो आप खुद से चेक कर सकते हैं भी कहाँ रेंज आ रही है कहाँ नहीं आ रही है। तो एक नेटवर्क सेल इन्फो लाइट एक ऐप है, नेट नेट मॉन्स्टर है, या मोबाइल में अबाउट में भी जाके सिग्नल आ जाता है, डीबीएम में वहाँ सिग्नल लिखाते हैं। तो अगर हंड्रेड से ऊपर आपका डीबीएम आ जाता है तो उसका मतलब यह है भी आपका सिग्नल कम है। उसके अलावा अगर उसमें कम है तो आपको ज़रूरी नहीं है अभी आप राउटर एंटीना ले, तो उसमें आपका काम चल जाएगा। और स्पीड की अगर बात की जाए तो स्पीड जितनी पीछे से मिल रही है उतनी ही मिलेगी। और फिर बैंड के बारे में आपको जानना पड़ेगा और बैंड की वीडियो आई बटन में है। तो ये था रहा पहला सवाल, ठीक है। दूसरा सवाल लोगों का ये आता है भी हमें कौन सा राउटर कौन सा एंटीना लेना चाहिए, भी रेंज बढ़ाने के लिए भी हमारे मोबाइल पे रेंज आएगी या नहीं आएगी। तो हमारे जितने भी डिवाइसेस हैं जो हमारे पास हैं वो सिर्फ इंटरनेट से वाईफाई से रिलेटेड डिवाइसेस हैं, उसमें सिर्फ आपके मोबाइल पे वाईफाई सिग्नल आएगा, यानी कि आपको एक घर में इंटरनेट कनेक्शन चलेगा। वो किसका चलेगा, अगर आपके पास कोई अल्टरनेट सिम या आपके मोबाइल की सिम है उसे आप राउटर में जैसे लगाएंगे तो वो नेट जो डाटा पैक आप मोबाइल में रिचार्ज कराया था वही डाटा पैक अब राउटर की तरफ से जो है चलना शुरू हो जाएगा। फ़ायदा क्या है? फ़ायदा यह है भी राउटर में थोड़ी एंटीना की रेंज ज़्यादा होती है, वो कैच ज़्यादा कर सकता है। और कई बार एक दिक्कत ये भी आती है अभी फोर जी प्लस मोबाइल होते हैं लोगों के पास और फिर भी जो है वो मांग रहे होते हैं राउटर, तो उनको फोर जी प्लस अगर मोबाइल उनके पास है तो उनको फोर जी प्लस वाला ही राउटर लेना चाहिए। ये भी एक बहुत बड़ा कारण आ जाता है। कई बार जो है हमने उनको राउटर दिया फोर जी, उनके पास आ गई बीस एम बी पी स्पीड, उनके पास फोर जी प्लस मोबाइल था उसमें पचास साठ एम बी पी एस स्पीड आ रही थी, तो वो नाराज़ हो गए। तो हमें भी नहीं मालूम था अभी उनके पास फोर जी प्लस मोबाइल है। कई कई मोबाइल तो ऐसे हैं जिनके पास जो है, जिनमें जो है चार चार पाँच पाँच बैंड जो है एक साथ लॉक हो सकते हैं, मतलब फाइव सी ए तक मोबाइल आ जाते हैं। तो ये अलग टॉपिक है। तो सब जो दूसरा सवाल था उसका जवाब यही है भी हमारे पास सिर्फ वाईफाई डिवाइस है, मोबाइल पे कोई भी सिग्नल लेने के बूस्टर या इस तरह के कोई भी डिवाइस नहीं है। हमारे पास सिर्फ वाईफाई इंटरनेट डिवाइस हैं जो कि सिम बेस्ड हैं या फिर नॉर्मल नेटवर्क बेस्ड हैं, ठीक है जी। तो दूसरी तीसरा जो सवाल है, लोग ये पूछते हैं भी हमें कौन सा एंटीना लेना चाहिए, किस तरह से हम जो है सिग्नल चेक कर सकते हैं, क्या हमारे घर में राउटर काम करेगा या नहीं करेगा। ये बहुत बड़ा सवाल है। तो उसके जो सीधा सा जवाब यही है कि आप जब मोबाइल पे नेटवर्क सेल इन्फो लाइट एक ऐप डाउनलोड करेंगे, नेट मॉन्स्टर एक ऐप करेंगे डाउनलोड, तो उसमें क्या होगा, आपके मोबाइल में सिग्नल दिखाई देगा। तो आपको चेक करना है आपके घर के अंदर कितना सिग्नल आता है, आपके घर के बाहर कितना सिग्नल आता है और इर्द गिर्द जो है जहाँ पे भी जो है मैक्सिमम कम से कम मतलब कि कितने डीबीएम कम हो जाता है, कौन सी जगह सबसे अच्छी है वो आपको चेक करनी है। तो वहीं पे ही जो है फिर आपको अच्छा इंटरनेट मिलेगा। तो ये जो है मतलब आपको अच्छा इंटरनेट लेने के लिए सबसे पहले ज़रूरी करना है। उसके बाद दूसरी बात ये आती है, अगर आपके पास हंड्रेड डी सिग्नल आ जाता है तो आप सिंपल वहाँ पे राउटर सेटअप करके जो है अपने घर में सिग्नल ले सकते हैं मतलब अपने घर में वाईफाई चला सकते हैं उस जगह से। अगर आपके घर से वहाँ पे वाईफाई की रेंज नहीं आ रही है उस जगह पे जहाँ पे सिग्नल अच्छा है तो आपको वहाँ पे एक एंटीना सेटअप करना है, जैसे कि एलपीडी एंटीना ही ज़रूरी समझा जाता है। और अगर मान लो आप शहर में रहते हैं, जैसे अगर आपका नब्बे या नाइन्टी फाइव डी सिग्नल है तो आप ओमनी डायरेक्शन एंटीना भी ले सकते हैं। तो मैं आपको ये बोलना चाहूँगा, अगर आपका 95 से अबव सिग्नल है, कोई भी है, चाहे वो शहर में चाहे गांव में हो, तो आपको सिर्फ ओमनी डायरेक्शन एंटीना बिल्कुल भी नहीं लेना, आपको एलपीडी एंटीना ही लेना है। और जिनका 110 डीबीएम से भी ऊपर चला जाता है उनको पैराबोलिक एंटीना ले सकते हैं या दो एलपीडी एंटीना लेना पड़ेगा। यानी कि 95 से लेकर या आप समझ लीजिए पचास साठ डीबीएम से लेकर 110 डीबीएम तक एलपीडी तो काम करेगा ही करेगा, चाहे आप शहर में हो चाहे गाँव में हो। लेकिन पैरा सिर्फ ओमनी डायरेक्शन एंटीना जो है काम करता है सिर्फ 95 से मतलब कम में ही, उससे ज़्यादा ऊपर हो जाता है तो ओमनी डायरेक्शन एंटीना का कुछ खास फ़ायदा नहीं है, उतना ही सिग्नल आएगा जितना आ रहा है। तो हम सजेस्ट करते हैं एलपीडी एंटीना उससे ऊपर जाने पर, तो आपको एलपीडी एंटीना ही लेना है अगर 95 डीबीएम से ऊपर आपके घर में सिग्नल आ रहा है। और बात की जाए अब राउटर की, तो राउटर में बात की जाए तो वही डीबीएम के हिसाब से है। अगर आपका 90 डीबीएम तक सिग्नल आता है तो आप कोई भी राउटर ले सकते हैं, कोई भी मतलब कोई भी 4G router ले सकते हैं, 4G प्लस भी ले सकते हैं। अगर आपके मतलब आपको चाहिए ज़्यादा स्पीड तो 4G प्लस लेना पड़ेगा। और दूसरी बात आती है, अगर 95 से अबव सिग्नल आता है तो आपको एलपीडी एंटीना लेना पड़ेगा। और राउटर लेने की बात की जाए तो एम आर चौंसठ सौ और हुआवे राउटर है वो हंड्रेड डी से अगर ज़्यादा अबव है तो आपको लगभग जो है ये दो राउटर सजेस्ट करेंगे हम, हुआवे प्लस एम आर चौंसठ सौ। तो ये जो है सिग्नल गेन कम कर देते हैं। और टिपलिंक के जितने भी राउटर है वो सब जो है सिग्नल कम कर देते हैं, जैसे एम आर हंड्रेड है, एम आर टू हंड्रेड है, एम आर फोर हंड्रेड है, एम आर पैंसठ सौ है और एम आर छः सौ भी है। जितने डी बी आई का एंटीना होगा उतने डी बी एम तक वो सिग्नल ड्रॉप कर देते हैं या उससे ज़्यादा भी कर देते हैं, क्योंकि हाइट वाइट ज़्यादा हम अच्छी लगा देते हैं। तो इस तरह से जो है आपको सजेस्ट यही करेंगे भी आप एल पी डी एंटीना लगाइए। और राउटर हमने आपको सजेस्ट कर दिए हैं, फोर जी प्लस कहाँ पे लगना चाहिए कहाँ पे नहीं लगना चाहिए वो भी आपको बता दिया है। इसके अलावा लोग क्या पूछते हैं भाई?
हेलो सर, मैं यहाँ से बोल रहा हूँ, मैं बहुत विलेज एरिया से हूँ। तो मुझे एक राउटर लाना तो आप सजेस्ट करेंगे कौन सा राउटर मेरे यहाँ सिग्नल बहुत कम आता है, एक या दो डंडे।
तो लोग ये सवाल सीधा पूछते हैं, हमें समझ नहीं आती भी उन्होंने सिग्नल तो चेक किया नहीं, तो हम कैसे उनको सजेस्ट कर दें। तो सजेस्ट करने का यही साधन है, उनको अपने मोबाइल पे सिग्नल चेक करना है भी कितने डी सिग्नल आ रहा है घर के अंदर घर के बाहर। अगर घर के बाहर वो चेक कर लेते हैं भी अगर उनको 90 डी तक सिग्नल आ रहा है घर के बाहर, तो वो कोई भी 4G router ले सकते हैं और एल पी डी एंटीना ले सकते हैं या फिर ओमनी भी ले सकते हैं। ठीक है, पहली सजेशन ये है। दूसरी बात आती है भी अगर 90 डी से 100 डी है तो या उससे ज़्यादा भी है तो एल पी डी एंटीना ही लगेगा। साथ में अगर नब्बे से हंड्रेड डी है तो कोई भी टिपलिंक के राउटर ले सकते हैं, हुआवे भी चलेगा, सभी कंपनी के राउटर आप ले सकते हैं, मतलब 4G के जो नब्बे से हंड्रेड डी तक के सिग्नल है। तो अगर आपका नब्बे से हंड्रेड डी से भी ज़्यादा है, यानी कि हंड्रेड डी से भी ऊपर है, तो हंड्रेड डी से ऊपर जो है हम सजेस्ट करते हैं स्पेशल तीन चार राउटर ही हैं, जैसे कि एम आर पैंसठ सौ है जो कि अच्छा गेन कर लेता है, एम आर चौंसठ सौ है या हुआवे टू एस राउटर है। तो ये तीन राउटर ही हम सजेस्ट करेंगे अगर आपका हंड्रेड डी से ऊपर सिग्नल आता है तो। तो ये इस तरह से जो है ये राउटर्स की कैटेगरी थी, आपको बताया। अभी अगर नब्बे डी से कम है तो आप कोई भी राउटर ले सकते हैं, नब्बे से हंड्रेड है तो आप TP link, Huawei to S और डी लिंक, टेंडा कोई भी ले सकते हैं। उसके साथ एल पी डी लेना लेना ज़रूरी है, मतलब नब्बे से हंड्रेड डी है तो आपको एंटीना लेना ही पड़ेगा। अगर हंड्रेड से ऊपर है तो आपको सिर्फ दो तीन राउटर ही हमने सजेस्ट किए, जैसे कि Huawei to S, M R चौंसठ सौ या फिर एम आर छः सौ, ये तीन राउटर ही जो है हम आपको सजेस्ट करेंगे अगर आपका हंड्रेड से ऊपर सिग्नल है। और एंटीना हम सजेस्ट यही करेंगे, एल पी डी एंटीना आपको लगभग दो एंटीना लेना पड़ेंगे। पहले आप एक ले सकते हैं, हंड्रेड से अबव है आपका सिग्नल तो अगर उसमें अच्छा आ जाता है तो आपका ठीक है, अगर नहीं आता अच्छा तो फिर आपको दो भी लगाने पड़ सकते हैं, क्योंकि सिग्नल बहुत कम है आपका हंड्रेड से। तो ये टोटली जो है कंक्लूजन था, और लिंक डिस्क्रिप्शन में है एल पी डी एंटीने का, राउटर्स का, और साथ में डिस्क्रिप्शन में सब कुछ दिया हुआ है, प्राइस प्रूफ सब कुछ लिखे हुए हैं। तो कोई भी कभी भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी फ़ोन करने की। और इसके अलावा अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट करिए, हम उस पर वीडियो बनाएंगे और इसी तरह से आपके सवालों का जवाब देंगे और बहुत आसानी से जो है आपके सवालों का हमने जवाब दिया। भाई इसके अलावा और कोई सवाल रह गया, कोई है कुछ?
हेलो सर, मुझे एक राउटर चाहिए, पर वो मुझे मेरे बजट का होना चाहिए।
अच्छा, बजट का कम है तो
बजट है बहुत जो कम है, मुझे थोड़ा गरीब घर से बिलोंग करता हूँ, मैं एक स्टूडेंट हूँ।
तो ये भी बहुत ज़्यादा लोग सवाल करते हैं, तो उसके लिए हमारे वेबसाइट में आप 4G router की कैटेगरी में जाइए, वहाँ तीन हज़ार रुपये से शुरू है राउटर। तो तीन हज़ार रुपये से राउटर शुरू है और उसमें भी एंटीना लग जाता है। लेकिन बात वही आती है ना, अभी अगर आप जितना पैसा डालेंगे उतना ज़्यादा अच्छा राउटर मिलेगा। तो उसमें हमने आपको बता दिया चार से पाँच हज़ार रुपये में बेस्ट राउटर आपको बता दिए जो कि बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं। कोशिश कीजिए भी आप चार से पाँच हज़ार रुपये कहीं से अरेंज कीजिए, एम आर चौंसठ सौ या हुआवे टू एस राउटर लीजिए, क्योंकि वो रिज़ल्ट बहुत अच्छे देते हैं राउटर एंटीना के साथ। अगर आपका रेंज रेंज अच्छी है, नब्बे डी से कम है, तो फिर आप कोई भी लो कैटेगरी में भी ले सकते हैं, सस्ता भी ले सकते हैं। जैसे एम आर कैबिनेट है तीन हज़ार रुपये का आ जाता है, स्क्रीन वाला आ जाता है, कॉफ के राउटर आ जाते हैं। तो ये सारे राउटर बजट कैटेगरी में आते हैं, तीन से चार हज़ार रुपये के बीच में आ जाते हैं। तो लेकिन वो काम करेंगे सिर्फ नब्बे से नाइन्टी फाइव डी तक, उससे ज़्यादा अगर सिग्नल आता है तो फिर एंटीना ही लगाना पड़ता है। तो ये आपके लिए सोल्यूशन है। और दूसरा, अगर और भी आपको लगता है भी इतना कम बजट है तो आप एक डोंगल ले सकते हैं जो कि पंद्रह सौ रुपये का हमारी वेबसाइट में मिल जाएगा आपको, उसमें एंटीना लग जाते हैं। तो आप एक राउटर घर में रखिए, कंप्यूटर में लगाइए और उसकी वायर जो है छत पे लगाइए, उसका एंटीना सेटअप कीजिए। तो लगभग आपको अगर आप 10 मीटर तार लेते हैं और एंटीना लेते हैं और सारा सेटअप करते हैं तो तीन से चार हज़ार मतलब पैंतीस सौ रुपये के बीच में जो है बढ़िया सेटअप आपका हो जाएगा। तो पैंतीस सौ रुपये में आप जो है हुआवे का राउटर जो सबसे एल पी डी एंटीना भी साथ में और आपके घर में जो है बढ़िया इंटरनेट चलना शुरू हो जाएगा कंप्यूटर में। अगर आपके पास कोई यूएसबी, जैसे आप यूएसबी डोंगल वाला एक राउटर लेना चाहेंगे तो अलग से लेना पड़ेगा हज़ार रुपये का, तो बात वहीं आ रही है। लेकिन पैंतालीस सौ रुपये में सबसे कम बजट में यही है, एक डोंगल प्लस एक वाईफाई प्लस राउटर एंटीना सब कुछ। तो सबसे कम बजट में ये सबसे बेस्ट यही है पैंतालीस सौ रुपये का, जो सबसे गरीब लोगों के लिए है। उसमें आप खाली यूएसबी से भी काम चला सकते हैं, पंद्रह सौ रुपये का राउटर है, तीन हज़ार रुपये का भी चला सकते हैं आप गुजारा एज़ पर डी लेकिन अगर आपको लगता है डी बी एम हंड्रेड से अप है तो आप हुआवे का एक डोंगल ले सकते हैं और उसके साथ जो एंटीना लगा के टोटल खर्चा पैंतालीस रुपये में सब कुछ कर सकते हैं। और कोई सवाल रह गया भाई?
हेलो सर, मेरे पास एक हेलो सर, मेरा एक मोबाइल पे नेटवर्क आता था एक डंडा और मुझे कॉलिंग पे बिल्कुल भी नहीं चल रहा, तो कोई मोबाइल नेटवर्क बढ़ाने के लिए कुछ।
तो भाइयों मैंने जैसे बताया हमारे पास नेटवर्क बढ़ाने के लिए कोई भी सोल्यूशन नहीं है, हम नेटवर्क नहीं बढ़ा सकते, हम सिर्फ राउटर का नेटवर्क बढ़ा सकते हैं एंटीना लगा के, क्योंकि नेटवर्क बढ़ाने का काम जो है वो कॉल सिर्फ कंपनी वालों का है। अगर हम बढ़ाते हैं या बूस्टर वगैरह आपको सजेस्ट करते हैं तो वो इलीगल है, क्योंकि किसी और की कंपनी की फ्रिक्वेंसी हम आपको डिस्ट्रीब्यूट कर दें, हमारा लाइसेंस नहीं है या कंपनी हमारे को लाइसेंस नहीं देती है। जो भी डिवाइसेस हैं network booster वगैरह जो मार्केट में है वो सिर्फ कॉलिंग के लिए जो है यूज़ किए जाते हैं, वो ग्रे मार्केट है, बिल्कुल ही इलीगल है, वो आप दिल्ली मार्केट से लेते हैं। हमारे पास उसके बारे में कोई भी सवाल जवाब नहीं है, सीधी सी बात है। हमारे पास सिर्फ आपका इंटरनेट चलाने के लिए डिवाइसेस हैं जो कि हमने आपको वीडियो में बताए हैं। और कोई सवाल?
हेलो सर, मैंने एक वेबसाइट पर ऑर्डर किया पर वो ऐड कार्ड आ रहा है वहाँ पे, तो ऐड कार्ड का मतलब समझाएंगे?
जी हाँ दोस्तों, जैसे कि एक वेबसाइट होती है वहाँ पे हम प्रोडक्ट खरीदते हैं तो उसमें क्या होता है, हमें ऐड टू कार्ट की ऑप्शन आती है। तो ऐड टू कार्ट का मतलब होता है एक टोकरी। जब हम एक शॉपिंग मॉल में जाते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे डिवाइसेस होते हैं, यानी कि बहुत सारे इक्विपमेंट्स होते हैं, तो उनको हम जो है क्लिक करके अप, अप, पिक करके अपनी टोकरी में डालते हैं। तो जैसे ही आप ऐड टू कार्ट क्लिक करेंगे तो वहाँ पे नीचे और ऊपर जो है एक टोकरी आ जाएगी, जिसमें आप तो उसमें आप क्लिक करके फिर आप अपनी कैट कैट कार्ट जो है टॉप में आ जाता है, वहाँ पे जाके आप बाय कर सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। या फिर आप जो प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद वो जब पूरा ओपन हो जाता है, उसकी सारी डिस्क्रिप्शन वगैरह आ जाती है, तो नीचे बाय नाउ का बटन आ जाएगा। तो वहाँ से जैसे बाय नाउ का बटन करेंगे तो सीधे सीधे आपको पेमेंट ऑप्शन आ जाएगी डालने की। तो इस तरह से आप ऐड टू कार्ट का मतलब और खरीदने का ऑप्शन मिल जाएगा आपको। तो फ्रेंड्स, आपको मुझे लग आशा है भी आपके जो सारे सवालों का मैंने जवाब दिया होगा। फिर भी अगर कोई सवाल रह गया तो इसी वीडियो के कमेंट में डालिए और मैं ज़रूर उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा या कमेंट में आपको जवाब दूंगा। और इसी तरीके से जो है पूरे सवालों का जवाब देके एक अलग से अच्छी सी वीडियो बनाएंगे। और इतना ही बताते मैं आपका शुक्रिया करना चाहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। हम्म, ठीक है।
हमारे पास दो टॉपिक हैं वेयर एंटीना वर्क वेयर। सबसे पहले तो वो वाली बनाते हैं, जैसे लोग फ़ोन करते हैं तो उसके लिए क्या करना चाहिए ना। तू मेरे से सवाल पूछेगा वही वाला
तुस सवाल क्या पुच्छने?
है? जी हाँ, अभी तो तू लग रहा मुझे फ़ोन करदा तैं रग मारनी मेरी भी।
दुकाना बैठी के करना।
ये तो तैं बोलना बस,
ते अपना फोन करो उसे बस।
तू बोल बस,
मेरी तिग्गा आह्ला बैठी गेदा।
कोई चक्कर नहीं है, मतलब मैं जवाब तो दूंगा कम से कम वैसे।